Hello traders and welcome back to the channel. तो आज इस वीडियो में मैं आप लोग के साथ कुछ मेरी P&L statement वगैरह शेयर करने वाला हूँ, जो अभी रिसेंट स्विंग स्टॉक्स अभी एक्टिव हैं और जो अभी उनमें कुछ मैंने लॉसेस बुक किए हैं, कुछ मैंने प्रॉफिट्स बुक किए हैं, ठीक है। तो पूरे डिटेल में आज हम बात करेंगे और जो अभी स्विंग स्टॉक्स एक्टिव हैं तो उनके कैसे क्या सिनेरियो हैं, तो पूरे डिटेल में मैं आप लोग को आज चीज़ें बताने वाला हूँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा क्वेरीज हैं लोगों की कि टाटा केमिकल्स हो गया या फिर कोटक एशियन जो फ्यूचर्स में है तो इनमें हमें क्या करना चाहिए, ठीक है। तो आज तो बैंक निफ्टी ऊपर है, ठीक है, आज बैंक निफ्टी आपको पॉजिटिव दिखाई देगा और उसकी वजह से कोटक बैंक वगैरह भी आप देखोगे तो पॉजिटिव है, ठीक है। मतलब ये जो मैंने वीडियो शेयर की थी कि दो ज़बरदस्त स्विंग स्टॉक्स, तो इसमें से आप देखो कोटक बैंक हमारे एंट्री पॉइंट से ऊपर है, पॉजिटिव में है, और एशियन पेंट्स, एशियन पेंट्स क्या है, थोड़ा सा नेगेटिव है आज 0.26% का, अदरवाइज अच्छे खासे अभी भी ये 200 EMA के सपोर्ट पे बने हुए हैं। लार्ज कैप स्टॉक्स की क्वालिटी यही होती है। मैंने फ्यूचर्स में क्यों बोला था इनके साथ जाने के लिए, क्योंकि लार्ज कैप स्टॉक्स की क्वालिटी ही ये होती है कि ये मार्केट निफ्टी अगर 100-200 पॉइंट भी गिर जाए तो इन पे ज़्यादा इफेक्ट नहीं आता है। जब बहुत ज़्यादा बड़ा क्रैश हो, अगर 300 पॉइंट्स का 400 पॉइंट्स का करेक्शन हो, तब जाके इन पे 2-3% का इफेक्ट आता है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आप लोग को यहाँ पे पोजीशंस हैं उनकी P&L दिखाऊंगा जो मैंने आप लोग के साथ शेयर की हुई थी। अब यहाँ पे जो आप सामने P&L देख रहे हो तो इसमें से मैंने SPIC 2-3 ट्रेड्स को बुक कर दिया है, मैंने अपडेट नहीं किया है, ये आज शाम को मैं अपडेट करूंगा। बाकी मैं टाटा केमिकल्स और स्टार ACC, NBCC और PNB इनको तो अभी मैं होल्ड कर रहा हूँ, ठीक है। अभी थोड़ा सा बात कर लेते हैं regarding the Punjab National Bank. तो पंजाब नेशनल बैंक अभी भी मेरी बाइंग जोन से ऊपर ही है, यानी कि मेरी बाइंग लेवल है ऑलमोस्ट 124 रुपीज़ की, 128 पे है, तो अभी भी मैं इसमें प्रॉफिटेबल हूँ, अभी भी मेरे इसमें प्रॉफिट्स चल रहे हैं, ठीक है। इसके बाद टाटा केमिकल्स की मैंने कुछ क्वांटिटीज़ लॉस में बुक की हुई थी जो मैंने आपको बताया था, लेकिन ऑफकोर्स उसके बाद मैंने इस पेशेंस के साथ होल्ड किया और मैंने इतनी क्वांटिटीज़ होल्ड की थी कि यार मतलब अगर इसमें रिवर्सल आएगा तो एक अच्छा खासा प्रॉफिट तो नहीं आएगा, बट छोटा मोटा प्रॉफिट आ जाएगा। और सेम वही हुआ कि अभी इसने दो दिन पे इतना अच्छा रिवर्सल दिया, कल जब डीमर्जर की न्यूज़ आई टाटा मोटर्स की, उसके बाद अच्छे रिवर्सल के बाद अभी ये थोड़े बहुत प्रॉफिट में आ चुका है, ठीक है। और मैं आपको एक सेकेंड अकाउंट का आपको P&L भी दिखा देता हूँ, ठीक है। 1 जनवरी से आज 6 मार्च है, ठीक है, 1 जनवरी से मार्च 2024 तक। तो यहाँ पे आप देखोगे ये स्विंग का एक ऐसा अकाउंट है, मैं डिफरेंट ट्रेडिंग अकाउंट्स रखने को क्यों बोलता हूँ, जैसे यहाँ पे मैंने Zerodha यूज़ किया है, मैं सैमको भी यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। अब जैसे मैं डिफरेंट ब्रोकर्स यूज़ करने का ही मेरा रीज़न ये है कि मैं अपने ही पैन कार्ड पे उनको यूज़ करता हूँ। मैं फैमिली मेम्बर्स के एक दो अकाउंट्स थे उनको भी मैंने बंद करा दिया है, उन्हीं का मैं उस पर पोर्टफोलियो बनवा रहा हूँ। मैं ये डिफरेंट ब्रोकर्स क्यों यूज़ करता हूँ, इसका रीज़न ये है कि टाइप्स ऑफ इन्वेस्टमेंट, ठीक है। अब मैं Swing trading कैश में कर रहा हूं तो उसका मैंने एक अलग ब्रोकर रखा है, अगर मैं फ्यूचर्स में कर रहा हूं तो एक अलग ब्रोकर है, और मैं स्मॉल कैप में जब कर रहा हूं, स्मॉल कैप मिड कैप में, तो उसके लिए मैंने अलग है। ये सो आपको सुनने में ऑफकोर्स लगेगा कि यार ये बहुत ज़्यादा मिक्स हो जाएगा, आप मैनेज कैसे करोगे। तो एक अकाउंट मेरा ऐसा है जो मैं डेली ट्रैक करता हूँ Swing trading का। कुछ ऐसे अकाउंट्स हैं जिसको मैं महीने में एक दो बार खोलता हूँ, दो महीने में एक बार खोलता हूँ। उससे क्या होता है, प्रॉफिट्स बड़े बन जाते हैं। जैसे मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ, ठीक है, यहाँ पे छोटे मोटे लॉसेस आपको दिखेंगे, ठीक है। फिर इसके बाद इन्फीबीम में प्रॉफिट बुक किया 24,000 का। अब इस पे आप रिटर्न देखो 53% का रिटर्न है, राइट। इसके बाद आप जियो फाइनेंस देखो तो यहाँ पे 71,000 का भी प्रॉफिट रनिंग है। ये अनरियलाइज्ड है, मतलब मैंने अभी ये बुक नहीं किया है। अब 71,000 प्रॉफिट है, 37% गेन है। अगर मैं इसको रोज ओपन करके देखूँ ये डीमैट अपना, तो इसमें क्या होगा, मेरा रोज मन होगा कि यार 5% हो गया, 8% हो गया, बुक कर दूँ, लेकिन ऐसा नहीं है, इसलिए मैंने ये डिफरेंट अकाउंट्स इसलिए बना के रखे हैं। अब यहाँ पे देखो इस पे छोटा सा ही इन्वेस्टमेंट है, तो पावर ग्रिड पे आप देखोगे 44% है। फिर देखो टाटा मोटर्स पे भी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं है, सिर्फ अट्ठाईस हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट है 400 की लेवल पे, लेकिन चवालीस हज़ार रुपये का प्रॉफिट चल रहा है। काफ़ी लोग बोलते हैं कि आप एडिटेड वगैरह, तो भाई देखो जिसको जो सोचना है सोचने दो, जिसको भरोसा है वो आगे बढ़ता चलेगा, और बाकी लोग का एडिटेड में ही दिमाग है तो उनको उसमें दिमाग में उनको वहीं बिजी रहने दो। यहाँ पे लॉस भी है 19% का, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखोगे तो इसमें से जीनस पेपर हो गया, ठीक है, और इन्फीबीम हो गया, तो ये तो स्मॉल कैप हो गए। इसमें मैंने लार्ज कैप्स भी लिए हैं, ऐसा नहीं है कि लार्ज कैप्स नहीं है। इसमें टाटा मोटर्स लार्ज कैप है, अब जियो फाइनेंस मिड कैप इसको हम बोल सकते हैं, ठीक है। इसके बाद पावर ग्रिड भी लार्ज कैप में, तो इनको मैं होल्ड कर रहा हूँ। अब इसका ज़्यादा इसमें पोर्टफोलियो आप देखो, अमाउंट आपको लगेगा सिर्फ दो ढाई लाख रुपए इन्वेस्टेड है, लेकिन आप रिटर्न्स देखोगे तो वन पॉइंट वन थ्री लाख का भी अनरियलाइज्ड प्रॉफिट है। मतलब जब मैं बुक करूंगा तो इतना मुझे प्रॉफिट मिलेगा। ऑलरेडी अगर आप देखोगे तो twenty four thousand net realised profit हम बैठे हुए हैं। ब्रोकरेज सिर्फ हमने आप देखो टोटल जो दी है सिर्फ टू थर्टी सेवन रुपीज़ की, ठीक है। बाकी बात है इसकी, तो अभी मैं इसको प्रॉपर, ये मेरा बड़ा अकाउंट है थोड़ा सा, इस वजह से मैं इसको ओपन पोजीशंस अभी नहीं दिखा रहा हूँ, इसको मैं बहुत जल्दी दिखाऊंगा आपको। जैसे मैं सारी की सारी पोजीशंस तब एग्जिट कर दूंगा तब दिखाऊंगा, ठीक है। अभी मैं इस पर कंफर्टेबल नहीं हूँ टू बी ऑनेस्ट, ठीक है। अब जैसे यहाँ पे एक और डीमैट है, अभी आपको लगे यार कितने डीमैट अकाउंट्स हैं, तो इसको भी मैंने जो है स्मॉल केस से लिंक करके रखा है। अब आप यहाँ पे भी देखोगे तो हमारा जो टोटल इन्वेस्टमेंट है तेरह साढ़े तेरह लाख का है, ठीक है, और इस पर अभी टोटल छः लाख इकहत्तर हज़ार प्रॉफिट यानी कि बीस लाख क्रॉस कर चुका है, मतलब टोटल थर्टी थ्री परसेंट के आसपास का रिटर्न है। तो बताने वाली चीज़ ये है कि इन्वेस्ट करके बैठना है। लोग इतना ज़्यादा पैनिक करते हैं कि यार एक हफ्ते हो गया, एक महीने हो गया, स्टॉक नहीं बढ़ रहे हैं, आपके स्विंग स्टॉक दिए हैं वो परफॉर्म नहीं कर रहे हैं। तो देखो भाई, मेरे हिसाब से मार्केट नहीं चलेगा या किसी के भी हिसाब से। लोग स्मॉल कैप मिड कैप में हो सकता है बहुत अच्छे प्रॉफिट्स कमाएं, अभी सबका शांत है, अभी कोई प्रॉफिट नहीं कर रहा है। पीएसयू में अच्छी रैली आई, अभी सब शांत हो गया, और पूरा मार्च मंथ ऐसे ही जाने वाला है। तो होल्ड करके बैठने वाली बात है। अगर किसी भी Swing trading, अगर आप Swing trading करो चाहे शॉर्ट टर्म इन्वेस्टिंग करो, जैसे ये मेरे लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो है, ठीक है। ये क्या है, ये स्विंग वाला ही अकाउंट में बोलता हूँ, आप इसको शॉर्ट टर्म बोलो चाहे स्विंग बोलो, बात एक ही पड़ेगी। तो ये इतने रिटर्न्स बनने का रीज़न क्या है, क्योंकि मैं पेशेंस के साथ बैठ रहा हूँ। अगर मैं डेली ट्रैक करूं, डेली में बस फुल टाइम अगर मैं इसी को काम बना लूं कि यार आज टाटा केमिकल्स दो परसेंट ऊपर है, कल तीन परसेंट नीचे है, तो आपको सबसे पहले तो कोई एक फुल टाइम जॉब या फुल टाइम बिजनेस करना पड़ेगा। ट्रेडिंग, Swing trading की मैं बात कर रहा हूँ, आप इंट्राडे करते हो फुल टाइम फिर तो बहुत अच्छी बात है क्योंकि उसमें आपका बहुत अच्छा टाइम स्पेंड होगा। लेकिन जब आप Swing trading कर रहे हो आपको उस टाइम पे कुछ और बिजनेस या काम देखना पड़ेगा, आप इसको फुल टाइम नहीं कर सकते हो। आप नौ बजे से लेके तीन बजे तक अगर बैठ के सिर्फ ये ट्रैक करोगे कि आपका आज, आज स्विंग स्टॉक कितना ऊपर चला गया, तो कोई मतलब नहीं निकलेगा। अब मैं आज जियो को देख रहा था, जियो सुबह ऊपर तीन परसेंट था, अभी ज़ीरो पॉइंट सेवन थ्री है, ठीक है। अभी टाटा टेक था, यहाँ पे टाटा केमिकल्स था, सुबह नेगेटिव था, अभी पॉजिटिव में है। तो मैं दिन भर देख के करूंगा क्या, मेरे देखने से तो कुछ नहीं हो जाएगा। अगर बड़े टारगेट्स, बड़े प्रॉफिट्स अगर हमें गेन करना है तो हमें पेशेंस के साथ बैठना पड़ेगा। ये वीडियो मैं इसीलिए रिकॉर्ड कर रहा हूं ताकि मैं आप लोग को बता पाऊं। बहुत सारे न्यू बिगिनर्स हैं कि यार एस पी I C लिया था वो भी लॉस में है, टाटा केमिकल्स है वो दो महीने बाद वापस प्रॉफिट में आया है, इसके बाद पी एन बी लिया था वो भी दो चार रुपये ऊपर है। तो ऐसे ही होती है ट्रेडिंग। अगर आप क्विक मनी के उसमें हो कि आपको तुरंत एग्जैक्ट रिटर्न मिल जाएगा तो फिर आप भाई ऑप्शन बाइंग वाले ही ज़्यादा आप अच्छे कर पाओगे। अब मैं आपको ये सेकंड अकाउंट दिखाता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे आप क्या देखोगे कि हमारा इन्वेस्टमेंट दस लाख से भी कम का है, पाँच हज़ार कम है। टोटल रिटर्न इस पे चार करंट रिटर्न है, मतलब टोटल रिटर्न ये डिविडेंड्स का मिला के है। अब यहाँ पे आप देखो इसमें कुछ स्टॉक्स आपको दिखेंगे। अब इसमें भी जियो दिखेगा आपको क्योंकि ये इनबिल्ट स्मॉल केसेस हैं। परसिस्टेंट सिस्टम ऐसा है जिसपे डेढ़ सौ परसेंट रिटर्न है। नीचे आप देखोगे तो एशियन पेंट्स में पंद्रह परसेंट नेगेटिव भी है, लेकिन मैं होल्ड कर रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि होल्ड करके बैठने से ही रिटर्न बनते हैं। ये मुझे बहुत बाद में समझ में आई थी ये बात, आप लोग को मैं अभी बता रहा हूँ तो आप लोग समझ जाओ, ये बहुत अच्छा रहेगा, ठीक है। यहाँ पे आप देखो डिविडेंड स्टार्स में, अब यहाँ पे एक स्टॉक है नेगेटिव में है, किसी में वन ट्वेंटी नाइन परसेंट भी है, तो क्या मैं बुक कर दूंगा? ऑफकोर्स not. अब यहाँ पे P&L में ये अभी जो मेरे टारगेट्स हैं कि यार इनमें हंड्रेड परसेंट रिटर्न लेना तो बनता है। अब टाटा मोटर्स का तो ऐसा है कि अब डेढ़ सौ परसेंट उस पर आ गया है, फिर भी होल्ड कर रहा हूँ क्योंकि सिर्फ अट्ठाईस हज़ार डिप्लॉयड है। पावर ग्रिड में होल्ड कर रहा हूं क्योंकि कोई दिक्कत नहीं है। सैंतीस परसेंट जियो फाइनेंस में फिर भी होल्ड कर रहा हूं, इस पे नाइनटीन परसेंट नेगेटिव है, लेकिन कैपिटल फिफ्टी टू थाउजेंड है। अगर मैं एक ही स्टॉक में पूरा कैपिटल अपना डाल दूं और मैं दिन भर उसको ट्रैक करूंगा तो ये मेरी गलती आपकी गलती होगी, राइट। ऐसे काम नहीं चलेगा। पाँच दस परसेंट एक स्टॉक में डालो। अब जैसे इसमें दो ढाई लाख था तो मैंने चार स्टॉक में डाल दिया, it's okay, क्योंकि ये मेरा सेकेंड अकाउंट आप बोल सकते हो, थर्ड अकाउंट जो भी बोलना है, क्योंकि तीन चार तो मैं हैंडल कर रहा हूँ। और जो मेन अकाउंट है जिसपे ये एक्टिव पोजिशंस बनी हुई है, इसमें मैं क्या कर रहा हूँ, इनमें मैंने दो तीन में लॉस बुक किए हैं, अभी मैंने यहाँ पे अपडेट नहीं किया है, मैं वो आपको अपडेट कर दूंगा, ठीक है, टेलीग्राम पे मैं अपडेट कर दूंगा। और टाटा केमिकल्स वगैरह की कुछ क्वांटिटीज़ मैंने निकाली थी, काफ़ी मैं बाकी अभी होल्ड कर रहा हूँ। तो सब कुछ पेशेंस के साथ होल्ड करने से ही बनेगा, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा प्रेशर भी आ जाता है। काफ़ी लोग बोलते हैं कि यार आपके स्टॉक्स बहुत स्लो मोमेंटम करते हैं, तो मेरा जवाब ये रहता है कि साल का 30% टारगेट करना हमारा फोकस रहना चाहिए, ठीक है। हर महीने अगर आप 5% भी निकाल रहे हो तो साल का 60% होगा। हम तो यहाँ पे 3% भी अगर निकालते हैं तो 36% एक साल का होगा, ठीक है। 30% अगर आपने एक साल में रिटर्न कमाया, मतलब 3 साल में आपका पैसा डबल होगा। I know कि इंट्राडे ट्रेडिंग वाले डेली डबल कर रहे हैं, बट उनकी बात हम नहीं करेंगे, हम सिर्फ यहाँ पे बात करेंगे एक्चुअल प्रैक्टिकल चीज़ों की। 3 साल में पैसा डबल हो रहा है, आप बिल्कुल एक किंग का किंग बोल सकते हो। आपकी 3 साल में आप हर 3 साल में पैसा डबल कर रहे हो, साल का 30% निकाल रहे हो। और आपको देख के लगता है कि यहाँ पे मैं 30%, यहाँ पे आप देखो डेढ़ सौ चवालीस, तीन जो स्टॉक हैं 30% से भी ज़्यादा इनमें अभी रिटर्न चल रहा है। मुश्किल से ये 3 महीने 4 महीने पुरानी होल्डिंग है। टाटा मोटर्स थोड़ी सी और पुरानी है, ठीक है। तो एक साल में 30% तो मैं एवरेज बोल रहा हूँ, हंड्रेड हंड्रेड परसेंट रिटर्न्स बन रहे हैं, लेकिन पेशेंस के साथ। एक महीने स्टॉक नहीं गया, 1.5 महीने नहीं गया, क्विट कर दिया, हमने छोड़ दिया, हम दूसरा स्टॉक लेने लगे। It's not the way the market works guys. अगर आपको पैसा बनाना है, बाय करके स्टॉक्स को होल्ड करना पड़ेगा। ये मुझे भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आई थी ये चीज़ में पेशेंस बनाने में, लेकिन जब आप अच्छे यूट्यूबर्स को, अच्छे ट्रेडर्स जो यूट्यूब पे अवेलेबल है उनको फॉलो करोगे तो आपको प्रैक्टिकल चीज़ें पता चलेंगी, वरना 10 रुपए की कॉल 50 रुपए गई है, ये सब बातें तो डेली होती रहती हैं, ठीक है। प्रैक्टिकल चीज़ों पे ध्यान दो, जो रियलिटी है उसको एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि डेली मार्केट में या हर साल डबल पैसा नहीं होता है। पेशेंस के साथ ही यहाँ पे काम हमें करना पड़ेगा, ठीक है। और जो हमारे स्विंग ट्रेड्स हैं बहुत सारे, जैसे इस पे बहुत सारे एक्टिव हैं। अब P S P I C, Borosil, L I C, L I C मैंने बुक कर दिया, फुल एग्जिट कर दिया, ठीक है। यूको एक्टिव है, मिस्टान मैंने बीस हज़ार रुपये पच्चीस हज़ार रुपये इन्वेस्ट किया था, एग्जिट कर दिया। बजाज हिंद मेरा एक होल्ड है, एन बी सी सी होल्ड है, प्रोटीन मैंने हाफ क्वान्टिटीज निकाली। स्ट्राइड्स फार्मा अच्छा परफॉर्म कर रहा है और उसको मैं होल्ड करूंगा, ठीक है। स्ट्राइड्स फार्मा की अगर हम बात करें तो स्ट्राइड्स फार्मा को अगर आप देखोगे तो यहाँ पे मंथली टाइम फ्रेम पे मैं आपको दिखाता हूँ, अभी भी बहुत अच्छा मोमेंटम है। टारगेट्स यहाँ तक के ईजिली यहाँ पे मिलना है, ये देखो टारगेट्स यहाँ पे इजीली मिलना है 70% तक के, लेकिन होल्ड करना पड़ेगा। और 70% सुनने में लगेगा यार 70% रिटर्न थोड़ी मिलता है, तो मिलता है। कैसे मिलता है, यहाँ पे मैं आप ये देखो 150% है, यहाँ पे 44% है, यहाँ पे 37 है, नेगेटिव 19 भी है। I am not saying कि यार बस प्रॉफिट प्रॉफिट है, नेगेटिव भी है, लेकिन ये जब इतने बड़े टारगेट्स यहाँ पे देखो 53%, और लॉसेस तो छोटे मोटे वो होते रहते हैं। जब कोई स्टॉक में हमें लगता है कि यार अब ज़्यादा टाइम ले रहा है तो फिर हम एग्जिट भी कर देते हैं, और अगर लगता है कि नहीं टाइम ले रहा है बट अभी भी मोमेंटम है तो हम होल्ड करके रखते हैं, ठीक है। तो यही मोटिव था मेरा वीडियो बनाने का। Patience is the key guys, discipline से काम करते चलो, रिजल्ट्स मिलेंगे, प्रॉफिट्स मिलेंगे। Thank you for watching this video.